शेयर बाजार का अपडेट आपको दें। सोमवार को कारोबारी सत्र के दौरान बाजार में भारी गिरावट का दौर देखने को मिला। Sensex अंत में 616 अंक टूटकर 73,500 के लेवल पर बंद हुआ। Nifty 160 अंक गिरा और 22,330 के स्तर पर बंद हुआ और बैंक Nifty में लगभग 500 अंकों की गिरावट रही और ये 47,327 के स्तर पर बंद हुआ। बाजार में आज की इस भारी गिरावट की पीछे की बड़ी वजहें बता रहे हैं हमारे सहयोगी आशीष चतुर्वेदी।
देखिए, हफ्ते की शुरुआत कमजोरी के साथ देखने को मिली। हालाँकि अगर आप Nifty, Nifty बैंक, Sensex को अगर आप देखें तो इतनी गिरावट नहीं है परसेंटेज के लिहाज से, लेकिन स्टॉक्स में पेन देखने को मिला। Nifty की बात करें तो यहाँ पर तकरीबन एक प्रतिशत और Nifty बैंक में एक प्रतिशत से ज़्यादा का कट यहाँ पर देखने को मिला। लेकिन स्मॉल कैप को देखिए, दिन के दौरान दो परसेंट की गिरावट इस इंडेक्स में आपको देखने को मिली। Nifty में कौन से स्टॉक्स ने दबाव बनाया? टाटा कंज्यूमर तीन परसेंट का कट, पावर ग्रिड तीन परसेंट नीचे, बजाज ऑटो ढाई परसेंट नीचे और टाटा ग्रुप के सभी स्टॉक्स के साथ टाटा स्टील यहाँ पर भी अगर आप देखें तो ढाई परसेंट का आपको कट नजर आया। लेकिन कमजोर बाजार में भी चुनिंदा स्टॉक ऐसे रहे जहां पर खरीदारी रही। अपोलो हॉस्पिटल ढाई परसेंट का मूव, नेस्ले में काफी दिनों के बाद खरीदारी आई है, एसबीआई लाइफ, सिप्ला यहाँ पर आपको मूव देखने को मिला। अन्य स्टॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए सीएलएसए की रिपोर्ट के बाद गेल तीन परसेंट के करीब लुढ़का और आयरन ओर की कीमतें जो लगातार घट रही है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, इसका सेंटिमेंटल इंपैक्ट एनएमडीसी में चार प्रतिशत की गिरावट। जीएम फाइनेंशियल दस परसेंट का मूव, एनएलसी इंडिया सात प्रतिशत ऊपर। यहाँ पर ओएफएस में रिटेल की तरफ से जो शानदार रिस्पॉन्स मिला है इसका असर यहाँ पर देखने को मिला। और स्टॉक्स की बात की जाए तो गॉडफ्रे फिलिप्स यहाँ पर आप देखें तो आखिरी दो घंटे में मूव काफी एक्सटेंड हुआ, दस परसेंट की तेजी आई। नारायण हृदयालय नौ परसेंट का move. KEC international, IQ lighting यहाँ पर आपको खरीदारी देखने को मिली। और गिरने वाले स्टॉक्स की बात की जाए तो टाटा सन्स के आईपीओ की जो बातें हो रही थी और इसके ऊपर जो कंपनी की तरफ से अभी तक हालांकि कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आया, लेकिन जो मीडिया में अटकल है इसके हिसाब से टाटा केमिकल्स तकरीबन ग्यारह परसेंट लुढ़का। आईएफएल फाइनेंस में गिरावट, एमआरपीएल साढ़े छह परसेंट नीचे और एनबीसीसी यहाँ पर भी अगर आप देखें तो दिन के दौरान पाँच परसेंट का कट नजर आया।